तो यह क्योसरा का 3212i model है तो इसमें default paper कैसे set करेंगे हम लोग देखेंगे तो अभी यहाँ पे देखो जब आप copy प्रेस करेंगे तो यहाँ पे कुछ default paper size नहीं आ रहा है यह सिर्फ बता रहे है कि paper selection तो आजुम आपको अभी A4 size paper set करना है तो system counter पे click करो copy option को select करो और जो third option है paper size for small origin तो इसको change करके तो यह default में अगर है तो आपको required जो है A5 A4 B5 जो भी है तो मैं A5 कर रहा हूं तो A5 में भी दो है यह landscape और यह portrait है तो मैं portrait select कर रहा हूं और प्रेस कर रहा हूं close कर रहा हूं तो अभी आप refresh करेंगे तो आपको यहां पर और आपको सेम system counter में जाके copy और यहां पर जो option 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 है आटो बोलके तो उसको आपको change करना है default paper source प्रेस ओके करो तो अभी आप देख सकते हैं यहां पर एफर बल क्या आगा है one size reset